नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा और Commodity Superfast में आपका स्वागत है। हम आपको बताएंगे कि आज की बड़ी खबरें commodity market की कौन-कौन सी हैं। इसके अलावा हम आपको ये बताएंगे कि आज आप कहां पर ट्रेड कर सकते हैं और उसके बाद आपके लिए फ्लोर ओपन होगा, आप सवाल पूछ पाएंगे, हमारे साथ एक्सपर्ट होंगे आपके सवालों के जवाब देने के लिए। तो शुरुआत करते हैं इस वक्त की पांच अहम खबरों के साथ। पहली खबर यही है कि कच्चे तेल की कीमतों में एक बार फिर से कोहराम मच गया है। एमसीएक्स पर कच्चा तेल सत्रह फीसदी टूट चुका है और ग्यारह सौ रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। पंद्रह डॉलर के नीचे डब्ल्यूटीआई क्रूड है और चौदह परसेंट तक दाम यहां पर टूट चुके हैं। ब्रेंट इक्कीस के नीचे है और यहां भी करीब पाँच फीसदी की गिरावट है। और खबर यह आई है कि अमेरिका में ओक्लाहोमा, जो कि डब्ल्यूटीआई क्रूड का सबसे बड़ा डिलीवरी सेंटर है, वहां पर जल्द ही पूरी क्षमता फुल हो जाएगी। जो क्रूड रखने की स्टोरेज की जो कैपेसिटी है वो बहुत जल्द वहां पर फुल होने वाली है और उसका इम्पैक्ट हमने प्राइस के ऊपर देखा है। डिमांड तो कम है ही, उसने मार्केट को बहुत ज़बरदस्त तरीके से डैमेज किया है और बाज़ार दबाव में है। नेचुरल गैस में भी तेज़ गिरावट है। एमसीएक्स पर भाव एक सौ पच्चीस रुपये के करीब है। दस परसेंट तक दाम यहां पर इंट्राडे में टूट चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी छह परसेंट तक की कमजोरी है। इकोनॉमिक स्लो डाउन से मांग में कमी है और कम मांग से स्टोरेज जल्द भरने की चिंता बढ़ गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ और खबरों की कि वहां पर क्या एक्शन हो रहा है, हम आपको लगातार ये बता रहे हैं कि बाजार में कौन-कौन सी अहम खबरें हैं। गोल्ड और सिल्वर यहाँ पर भी आ, कमजोरी बढ़ी है और एमसीएक्स पर आ, सोने का भाव छियालीस हज़ार चार सौ रुपये के करीब है। यहाँ पर करीब डेढ़ सौ रुपये की कमजोरी है। चांदी का भाव बयालीस हज़ार रुपये के करीब है, यहाँ पर भी भाव दबाव में है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गोल्ड सत्रह सौ पैंतीस डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। मेटल मार्केट में एक बाइंग का माहौल बना है। एमसीएक्स पर चार सौ नौ के ऊपर है। कॉपर का मई वायदा करीब करीब एक परसेंट की तेजी है। जिंक मिनी, निकेल, लेड इन तमाम काउंटर में एक तेजी का माहौल बना है और कुछ देशों में दोबारा इकोनॉमी खुलने से मेटल की डिमांड बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। मेंथा ऑयल की बात करें, मेंथा ऑयल में भारी गिरावट है। अप्रैल का वायदा बारह सौ बीस के करीब है, चार परसेंट टूटा है और मेंथा मई वायदा ग्यारह सौ पचास के नीचे लुढ़का है। इस साल बुआई एरिया में तेज बढ़ोतरी का अनुमान है, उसका इंपैक्ट हम प्राइस के ऊपर देख पा रहे हैं। तो ये पांच खबरें हैं इस वक्त की commodity market की। लेकिन इन पांच खबरों के बाद अब बात करेंगे पांच ट्रेडिंग कॉल्स की और ये बताने के लिए हमारे साथ अजय केडिया हैं, केडिया कमोडिटी के एमडी। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। गोल्ड में क्या, हालांकि मार्केट अभी एक्शन में नहीं है, लेकिन क्या इस उम्मीद में कि आगे एक्शन लौटेगा गोल्ड खरीदना चाहिए?
गुड आफ्टरनून मिथुन जी। डेफिनेटली अगर लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म फंडामेंटल की बात करें तो बुलिश हूँ मैं का, काफ़ी गोल्ड में, बट मुझे लगता है ये हफ्ता काफ़ी चैलेंजिंग रहेगा गोल्ड के लिए। अनलेस एंड अनटिल 46,000 का लेवल नहीं तोड़ता है, मुझे लगता है प्राइसेस में एक सपोर्टिवनेस रहेगा जो 46,800, 46,900 तक दिखा देगा। बट ये हफ्ते में एक प्रॉफिट बुकिंग ड्यू है सोने चांदी में, तो थोड़ा कॉशियस रहिए क्योंकि ओवरऑल जो फंडामेंटल हमने देखा है पिछले महीने दो महीने में वो सब डिस्काउंट हो चुके हैं। तो अनलेस एंड अनटिल कोई नया फंडामेंटल नहीं आता है, मुझे लगता है 46,000 काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा डोमेस्टिक गोल्ड के लिए। अगर ये लेवल तोड़ता है तो एक बड़ा करेक्शन के लिए तैयारी रहेगी, अदरवाइज 46,800 तक का एक लेवल मुझे लगता है कि अगले दो सेशन में गोल्ड में देखने मिल जाएगा।
ठीक है, तो आपका मानना है कि गोल्ड में अभी आप नज़र रखें, बाई करके चलें छियालीस आठ सौ के टारगेट के लिए। आ, क्रूड का मार्केट अभी आपको क्या लग रहा है, क्या यहाँ से और क्रूड टूटेगा, क्या यहाँ भी बेचने का मौका बना हुआ है या अभी आ, थोड़ा रिस्की है यहाँ पर शॉर्ट करना?
देखिए, यहाँ पे शॉर्ट करना थोड़ा रिस्की जरूर है, बट अभी भी फंडामेंटल नेगेटिव की तरफ ही, जिस ढंग से हमने देखा कि जो मेन इंपॉर्टेंट जो कंसर्न आ रहा है वो स्टोरेज का आ रहा है, तो अनलेस एंड अनटिल कोई पॉजिटिवनेस नहीं आती है तो मेरे ख्याल से बाइंग और सेलिंग दोनों से बचना चाहिए। खास करके हमने देखा पिछले हफ्ते में यूएस और ईरान के बीच में जो तनाव बढ़ा था उसके बाद एक उम्मीद थी प्राइसेस में एक जंप आएगा, तो ऑलरेडी हमने 1300 के ऊपर का भाव आते हुए देखा था करंट वायदे का। बट एज ऑफ नाउ मुझे लगता है कि कैस्केडिंग इफेक्ट है, मार्केट में गिरावट का रुख कंटिन्यू रहेगा, जो फिर से 1000 तक का भी लेवल करंट मंथ में दिखा सकता है, जो कि इंटरनेशनल में मुझे लगता है कि करीबन 11-12 डॉलर तक के लेवल वापस देखने मिल जाएंगे।
ठीक है, तो आ, क्रूड में आपको लगता है गिरावट अभी बढ़ेगी और 1100 के नीचे भी एमसीएक्स पर भाव आ सकता है। डब्ल्यूटीआई क्रूड आपको लगता है कि बारह डॉलर के नीचे भी पहुंच सकता है। ठीक है, कॉपर में क्या किया जाए? क्या कॉपर में अभी हाँ इस वक्त भाव नीचे आ भी चुका है तो आपको लगता है कि और गिरावट बढ़ेगी क्रूड में, ठीक है, लेकिन कॉपर में क्या किया जाए?
मुझे देखा जाए तो पूरे बेस मेटल पैक में मैं काफ़ी बुलिश हूँ, स्पेशली जो मैंने पहले भी कहा था कॉपर, जिंक, निकल, ये तीन कमोडिटीज में मुझे तेजी लग रही है। नो डाउट वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी, बट ओवरऑल मुझे लगता है कॉपर 408 के करीब मिलता है तो जमा करना चाहिए। ऊपर में 412 का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंट रहेगा, अगर ये लेवल तोड़ देता है तो हम 18 से 20 तक का भी लेवल दिखा देंगे। बट ओवरऑल पूरे बेस मेटल पैक में मुझे तीन कमोडिटी ज़्यादा अच्छी लगती है, इसमें कॉपर एक टॉप पिक रहनी चाहिए।
ठीक है, सोयाबीन का मार्केट आपको लगता है कि अभी बाइंग के लिए ठीक है, अच्छा माहौल है, खरीदना चाहिए?
देखिए, ओवरऑल मुझे लगता है कि डिमांड साइड सोयाबीन अभी थोड़ी बहुत इंप्रूव होना चालू हो चुका है। ज़्यादा बड़ी तेज़ी या ज़्यादा बड़ी मंदी नहीं लग रही, बट आई थिंक 36, 3700 अच्छे लेवल्स है, यहाँ पे जमा करना चाहिए। अप साइड भी हमें लगता है कि 3950 के एक मैक्सिमम हायर साइड वैल्यू दिख रही है। आज के सेशन के लिए, आज और कल के सेशन के लिए हमें लगता है 3740 तक भी अगर मिले तो हमें लेके चलना चाहिए। 3820 से 3850 तक का लेवल देखने मिल जाएगा।
ठीक है, चने में क्या किया जाए? चना वायदा आज नीचे है, दबाव में है। हालाँकि मार्केट जहाँ तक पहुँचा है अभी तीस चालीस रुपए की, की कमजोरी है, लेकिन उसके बाद मार्केट नीचे नहीं जा रहा है, बार बार ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। तो क्या ये लेवल चने में आपको बाइंग का लेवल दिख रहा है?
आ, बिल्कुल मित्र, मुझे लगता है जो करंट लॉकडाउन जैसे सिचुएशन है, हमने देखा है कि कुछ जगह पे डिमांड काफ़ी ज़्यादा स्टॉक की की तरफ से निकल भी रही है, बट अराइवल्स नहीं आने की वजह से मार्केट में तेजी है। बट ध्यान रखिए कि अभी भी गवर्नमेंट इंटरवेंशंस हर लेवल्स पे रहेंगे बिकॉज प्राइजेस ज़्यादा नहीं बढ़नी चाहिए। इनफैक्ट मुझे लगता है सभी फंडामेंटल पॉजिटिव है चने के लिए, खाली अगर गवर्नमेंट इंटरवेंशन नहीं होता है तो प्राइजेस चवालीस सौ पचास तक भी जा सकता है। बट अभी इमीडिएट अगर अगले दो सेशन की बात करें तो मुझे लगता है चाइना 42 या करंट लेवल पे भी लिया जा सकता है। जो अप साइड में मुझे लगता है 4250 से 4280 तक का भी लेवल देखने मिल जाएगा।
ठीक है, तो आपको लगता है कि चने में गिरावट पर बाइंग करें, आपको आगे अच्छी तेजी चने में दिख रही है। ये पाँच कॉल इस वक्त की जहाँ पर आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अब आपके लिए फ्लोर ओपन है। अगर आपने कोई ट्रेड किया है कमोडिटी में या फिर नया ट्रेड करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मौके बनेंगे, तो आप सवाल पूछिए। नंबर आप नोट कर लें जिस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, zero double two two three double zero one six three four, zero double two two three double zero one six three five. Okay, चलिए, तो पहला सवाल है विवेक का, पुणे से हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त। विवेक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, पूछिए क्या पूछना चाहते हैं।
Good afternoon Mrityunjay.
Good afternoon, पूछिए।
Actually crude में इतनी भारी गिरावट है तो ये लेवल पे क्या करना चाहिए?
हम्म, अच्छा सवाल आपने पूछा है कि क्या इस भारी गिरावट पर कोई ट्रेड किया जाना चाहिए। अजय जी, हालाँकि आपने बताया था, लेकिन बिल्कुल करंट मार्केट के मार्केट प्राइस के आसपास क्या कोई ट्रेड बन रहा है अभी, क्या करना चाहिए?
देखिए, मेरी सलाह जो भी छोटे ट्रेडर्स हैं उनको, उनके लिए है कि क्रूड में थोड़ा सा अवॉइड ही कीजिए बिकॉज वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा है और टेक्निकली मार्केट काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड में है। बट फंडामेंटल साइड देखा जाए तो क्रूड में अभी भी मंदी है। मुझे लगता है ओवरऑल 1100 के नीचे भी प्राइजेस सस्टेन कर सकते हैं। फिर से हम 1020 से लेकर 980 तक के लेवल देख पाएंगे। ओवरऑल जब तक सप्लाई कंसर्न जो स्टोरेज कंसर्न जब तक नहीं निकलता है या कोई जियोपॉलिटिकल टेंशन जैसे हमने पिछले हफ्ते देखा ऐसा कुछ ट्रिगर नहीं आता है, आई थिंक प्राइजेस में गिरावट का रुख ही रहना चाहिए, जो हज़ार रुपये तक का भी लेवल दिखा सकता है एमसीएक्स में करंट वायदा।
ओके, तो ये राय आपके लिए कच्चे तेल पर। इस बीच हमारे साथ सुखा जी हैं गुजरात से, पूछिए सुखा जी।
हेलो हेलो
जी पूछिए, सुन पा रहा हूं आपको, पूछें।
हाँ जी हाँ जी नमस्कार साहब। हेलो।
नमस्कार, पूछिए।
સર મેરે પાસ ફોર્ટી સિક્સ હાજરમાં ચોદી લીધેલી છે છેતાળીસ હજારના ભાવની હાજરમાં. હવે બે મહિના પૂરતો વેચું કે રખું?
आपका सवाल ठीक तरीके से मैं नहीं समझ पाया कि छियालीस सौ के भाव पर आपने क्या ट्रेड किया है। अजय जी अगर आप सुन पाए हो तो क्या जवाब होगा आपका?
मैं भी नहीं समझ पाया। अगर मेरे हिसाब से इनका पोजीशन के हिसाब से अगर पूछ रहे हैं कि इनकी लॉन्ग पोजीशन, तो टाइमिंग मुझे लगता है कि अगर चांदी की बात करें तो मार्केट थोड़ा सा सबड्यू रहेगा, एक रेंज में रहेगा, कोई बड़ी गिरावट भी नहीं दिख रही तो बड़ा जंप भी नहीं दिख रहा। चालीस हज़ार तक का लेवल एक बार मैक्सिमम दिखा सकता है डाउन साइड, बट जिस ढंग से हमने सोने में तेजी और बेस मेटल में तेजी आते हुए देखी, कहीं ना कहीं चांदी को भी उसका सपोर्ट मिलेगा, जो ऊपर में मुझे लगता है चवालीस से पैंतालीस हज़ार तक का लेवल हम मिड ऑफ मई तक देख पाएंगे।
ठीक है, तो मिड ऑफ मई तक आपको लगता है कि चौवालीस से पैंतालीस हज़ार का लेवल यहाँ पर दिख सकता है, इस पर आप नज़र बनाकर चलें। आ, लेकिन गोल्ड में आ, जैसे आपने कहा कि अभी ट्रेड करना ठीक रहेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं क्या उनको इन्वेस्ट करना चाहिए गोल्ड में अभी इस लेवल पे, और क्या उन्हें पचास हज़ार के टारगेट का वेट करना चाहिए?
देखिए, मुझे सबसे पहले बात है कि अगर इन्वेस्ट करना है तो दूसरे, दूसरा कोई विकल्प नहीं है आज की डेट में। हम देख रहे हैं शेयर मार्केट में भारी गिरावट है, रिसेशन की बातें हैं, साथ में प्रॉपर्टी मार्केट जो एक अलग इन्वेस्टमेंट एवेन्यू होता है वहाँ पे भी कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है। तो आई थिंक गोल्ड ही एक ऐसा रह, एवेन्यू रह गया जहाँ पे लोगों का रुझान है, क्योंकि पिछले दो तीन सालों में हमने डबल डिजिट के रिटर्न देखे। हाँ, नो डाउट जो हमने रैली आते हुए देखी तीस हज़ार से ऑलमोस्ट हमने सैंतालीस की, तो लोगों में अटकलें लगाई जा रही है कि बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। बट हम पहले भी देख चुके हैं गोल्ड में जब भी तेज़ी आती है तीन चार साल की कंटिन्यू तेज़ी रहती है। तो टाइमिंग हो सकता है प्राइसेस में दो तीन हज़ार रुपये की तेज़ी मंदी दिखाता रहे। अगर चवालीस हज़ार का लेवल भी मिल जाए तो बहुत है, चवालीस पैंतालीस का एक अच्छा बेस बन गया है। जो अप साइड में मुझे लगता है ये साल में आपको बावन हज़ार, फिफ्टी टू थाउजेंड तक का लेवल डोमेस्टिक मार्केट पे दो हज़ार तक का लेवल हम इंटरनेशनल में देख पाएंगे। तो ओवरऑल मुझे लगता है जो फंडामेंटल्स है वो बिल्कुल सपोर्टिव है गोल्ड के लिए। थोड़ा बहुत टेक्निकली ओवरबॉट जरूर है, तो अगर कोई भी करेक्शन मिलता है तो फेज मैनेजमेंट में लेके चलना चाहिए।
ओके, ठीक है। इस बीच हमारे साथ प्रदीप जुड़ रहे हैं पटियाला से। पूछिए प्रदीप जी।
आ, सर मैंने कॉपर के बारे में पूछना है कॉपर बाइंग करनी चाहिए या सेल करनी चाहिए इस टाइम?
कॉपर में अभी क्या किया जाए, क्योंकि जो तेज़ी आई है मेटल में अजय जी, वो इस उम्मीद में आई है कि अब धीरे धीरे चूंकि कोरोना को लेकर अगर हालात बेहतर होते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो डिमांड जनरेट होगी और उस उम्मीद में कॉपर में तेज़ी शुरू हुई है। तो क्या आपको लगता है कि अभी कॉपर में बाइंग का मौका है या आपको लगता है कि इस भ्रम में अभी नहीं पड़ना चाहिए?
नहीं, मैं तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ऑलरेडी जो वर्स्ट होना था वो मार्केट डिस्काउंट कर चुका है। ऑलरेडी हमने कॉपर को नीचे में 335 का लेवल छूते हुए देखा। इस वक्त जब तक एलएमई पे कॉपर 5000 के ऊपर मेंटेन है, मुझे लगता है काउंटर काफ़ी स्ट्रांग है, जो चौपन सौ पचपन सौ तक एलएमई पे। डोमेस्टिक मार्केट में भी हमने देखा है कि पिछले हफ्ते में भी एक बड़ा ड्रॉप आया, बट 370 का लेवल जब तक ब्रीच नहीं करता है मुझे लगता है कॉपर में तेजी रहेगी। साथ में क्या इन्वेंट्रीज में हमने काफ़ी बड़ी गिरावट आते हुए देखी है और जितनी भी माइंस है वो लॉकडाउन के चलते सप्लाई नहीं हो पा रही है, जिसके चलते हमने ये सभी मेटल्स में तेजी आते हुए देखी है। तो टाइमिंग मुझे लगता है इनको बने रहना चाहिए या लेके काम करना चाहिए। जो इमीडिएट टारगेट तो 420 का है, बट ओवरऑल मुझे लगता है 435 436 तक के भी लेवल हम मई मिड में या मई एंड तक देख पाएंगे।
ठीक है। इस बीच हमारे साथ संजय जुड़ रहे हैं कोलकाता से। पूछिए संजय जी।
हाँ जी मृत्युंजय जी, हेलो
जी जी पूछिए सर।
हाँ जी नमस्कार जी, वो मक्के के बारे में समझना था।
नमस्कार।
मक्का मक्का।
ओके, समझ गया। मक्के के बारे में आप जानना चाहते हैं।
हाँ।
अजय जी, आ, क्या क्या खबर है मक्के को लेकर, क्या ग्राउंड रिपोर्ट है, क्या प्राइस आउटलुक आगे आप देख रहे हैं? क्योंकि खबर आई है कि हाल में जो अनसीजनल रेन हुआ है कई इलाकों में देश के, आ, उसमें मक्का वाले इलाके भी हैं, बिहार का कुछ इलाका है, आ, तो क्या मक्के में कुछ डैमेज की खबरें आपके पास भी हैं, और अगर हाँ तो आगे का क्या का प्राइस आउटलुक आप क्या देख रहे हैं?
देखिए, हमने दो साल पहले मक्के के प्राइसेस में काफ़ी बड़ी तेजी देखी, उसके बाद पिछले साल क्रॉप साइज काफ़ी अच्छी थी, बट इस बार कुछ डैमेजेस की भी रिपोर्ट है वो कहीं ना कहीं प्राइसेस को सपोर्ट करेगी। साथ में एक ये भी अटकलें लगाई जा रही है कि इस बार लॉकडाउन के चलते फार्मर्स के पास बीज खरीदने के लिए पैसे नहीं है, जिसके चलते भी मुझे लगता है कि एक प्राइसेस में एक उछाल आ सकता है, क्योंकि एरिया इंपैक्ट कर सकती है खास करके बिहार के बेल्ट में। तो ओवरऑल मुझे लगता है 2000 के ऊपर काउंटर टेक्निकली भी स्ट्रांग है, जो हम लोग देख रहे हैं कि ये सीजन में 2400 का भी लेवल जल्द पार कर पाएगा। तो ओवरऑल मुझे लगता है मक्के का जो आउटलुक है वो पॉजिटिव रहेगा, बाय ऑन ड्रॉप करके ही चलना चाहिए। और साथ में अभी जो रिसेंट बारिश हुई है इससे मॉइस्चर कंटेंट बढ़े हैं और थोड़ा सा डैमेजेस भी रिपोर्ट हुए जो प्राइजेस को सपोर्ट करता हुआ दिखाई देगा।
ओके, तो ये राय आपकी मक्के पर है और हालांकि मार्केट में कोई बड़ा एक्शन नहीं है मक्के में, देखना होगा आगे क्या ट्रेंड यहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ और कमोडिटी की बात करते हैं कि वहाँ पर क्या एक्शन रहेगा, आपको क्या ट्रेड करना है। अजय जी, कल के कारोबार के लिहाज से इस बीच हमारे साथ गोपाल जुड़ रहे हैं राजस्थान से, पूछिए गोपाल जी।
हाँ जी सर नमस्कार। हेलो।
नमस्कार, पूछिए।
हाँ सर जी ग्वार सीड का पूछना है, एक करोड़ ग्वार को ले डूबेगा या दो तीन महीने में पाँच हजार हो सकता है वापस?
जी जी पूछ, सुन रहा हूँ, पूछिए। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है और क्रूड ने ग्वार के सेंटीमेंट को भी बहुत ख़राब किया है। क्या उम्मीद की जाए दो तीन महीने के लिए ग्वार का भाव अजय जी?
देखिए, मुझे अगर फ्यूचर की बात करें तो अभी भी जो ट्रेडिंग लेवल्स या ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो नॉर्मल लेवल्स पे अभी तक नहीं पहुंचे हैं। साथ में लॉकडाउन की सिचुएशन के चलते हम जानते हैं कि गवार का जो एक्सपोर्ट होता है ज़्यादा करके यूएस हो गया या यूरोप या चाइना, अभी तक पूरे लेवल्स पे नहीं पहुंचे। तो टाइमिंग पाँच हज़ार बोलना तो थोड़ा मुश्किल है, चार हज़ार तक का भी अगर लेवल मिल जाए, क्योंकि डोमेस्टिक मार्केट में इस बार मानसून अच्छा बताया जा रहा है जो कहीं ना कहीं गंवार के लिए नेगेटिव। बट हाँ, हमने हाजिर में भी बात की है, पोलिंग की है, तो बत्तीस सौ इकतीस सौ के नीचे कोई भाव देख भी नहीं रहा है या ये लेवल पे शॉर्ट भी अवॉइड कर रहा है। तो आई थिंक अगले महीना दो महीना मार्केट जो रहेगा वो एक दायरे में ही रहेगा, कोई बड़ी उछाल या बड़ा फॉल नहीं रहना चाहिए।
ठीक है, तो ये व्यू आपका ग्वार पर है, इस पर आप नज़र रखिए। मार्केट काफ़ी टूट चुका है, तैंतीस सौ पचास के आसपास मई का वायदा ट्रेड कर रहा है। ग्वारगम की डिमांड बहुत कम हो गई है क्रूड में गिरावट की वजह से, उसका बड़ा इम्पैक्ट हमने ग्वार सीड की कीमतों पर भी आता हुआ देखा है। इस बीच हमारे साथ राजस्थान से जुड़ रहे हैं जयराम, पूछिए।
हाँ सर, सरसों का भाव पूछना है ना, सरसों का क्या रहेगा?
कोकुट का कॉटन सीड ऑयल के, के बारे में आप जानना चाहते हैं? ओके ठीक है, बताइए अजय जी, क्या लगता है आपको कपास खली का?
सरसों का क्या भाव रहेगा सर?
अच्छा, मस्टर्ड के बारे में जानना चाहते हैं। ओके अजय जी, मस्टर्ड पर क्या व्यू है आपका?
मस्टर्ड की बात करें तो अभी अराइवल धीरे धीरे चालू हो चुकी है, बट सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से जो अराइवल प्रेशर है वो ज़्यादा नहीं आ पा रहा है मार्केट में, जिसके चलते प्राइजेस एक चार हज़ार का लेवल बिल्कुल मेंटेन करके चल रही है। टाइमिंग मुझे लगता है जो दायरा रहेगा वो चार हज़ार एक सौ पचास से लेकर तीन हज़ार नौ सौ पचास का रहेगा। हायर साइड पे बिकवाली कायम रहेगी कंटिन्यू, क्योंकि मिले जो है वो अभी तक फुल फ्लैश स्टार्ट नहीं हुई। तो लेट्स सी अगर तीन मई के बाद अगर चीज़ें इंप्रूव होती है तो प्राइजेस में थोड़ा उछाल देखने मिल सकता है। टाइमिंग मुझे लगता है चार हज़ार से तीन हज़ार नौ सौ पचास का लेवल मिलता है तो वहाँ पे एक बाइंग इनिशिएट करके चलना चाहिए। अपसाइड में एज ऑफ नाउ इकतालीस सौ के ऊपर जाता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है।
ओके, इस बीच हमारे साथ दिल्ली से एक कॉलर जुड़ रहे हैं, पूछिए।
अच्छा, लगता है हमारा संपर्क उनसे टूट गया है। आखिरी सवाल अजय जी मेरा आपसे करेंसी मार्केट के ऊपर होगा। हालांकि करेंसी की ट्रेडिंग टाइम कम है अभी, लेकिन फिर भी आगे के लिए आपका क्या आउटलुक है डॉलर के मुकाबले रुपए का?
देखिए, इंटरनेशनल में बाकी करेंसीज में जो गिरावट है उसके चलते डॉलर इंडेक्स 100 के ऊपर कंटिन्यू मेंटेन कर रहा है। डोमेस्टिक मार्केट में इक्विटी में हमने काफ़ी अच्छी रिकवरी आते हुए देखी, साथ में अटकलें लगाई जा रही है कि पीएम और एफएम की जो मीट होनी है वो कहीं ना कहीं स्टिमुलेशन को बूस्ट कर सकती है, जिसके चलते हमें लगता है कि प्राइजेस में पिछले हफ्ते में हमने एक अच्छी खासी तेजी आती हुई देखी रुपए में। टाइमिंग मुझे लगता है 75-90 तक का लेवल यूएसडी आईएनआर करंट, अगर हम ये कल की एक्सपायरी की बात करें तो 90 तक लग रहा है, या हम जून की बात, मई की मंथ की बात करें तो करीबन 76.20 तक आ सकता है। तो शॉर्ट टर्म में रुपए में मजबूती रहेगी, बट अभी भी अटकलें लगाई जा रही है कि जो इकोनॉमिकल कंसर्न बना हुआ है कोरोना को लेकर वो कहीं ना कहीं यूएसडी आईएनआर को सपोर्ट करता हुआ रहेगा। तो शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है 76.20 तक का लेवल मई वायदा यूएसडी आईएनआर का दिखा सकता है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया अजय जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि कमोडिटी में इस वक्त कहां पर ट्रेड करने का मौका बनेगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही।